तो हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है एक नई वीडियो में। तो दोस्तों आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूं मैं elbow Center के बारे में। Elbow Center kaise nikalte hain और अलग अलग साइज़ का अलग अलग डिग्री का elbow Center kaise nikalte hain, जो कि बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है आप लोग के लिए वीडियो। तो वीडियो को पूरा देखिए और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसे देखिए दोस्तों, अगर आप फिटर या फैब्रिकेटर हैं, मतलब काम सीख रहे हैं, तो जैसे कि अगर कुछ elbow इस तरह का मिल गया किसी भी साइज़ का, मान लीजिए दो इंच, चार इंच, छः इंच, आठ इंच, दस इंच या बारह इंच का किसी भी साइज़ का elbow आपको मिल गया और उसमें आपको एक साइड से फ्लांच लगाना हो और दूसरे साइड में जो है पाइप लगा के, जैसे कि देखिए ये यहाँ से यहाँ तक एक पाइप हो गया टुकड़ा, उसके बाद एक फ्लांच लगाना हो, ठीक है। तो इस तरह का अगर डायमेंशन दिया है, फिर यहाँ से आपको साइज़ दे देगा इसका जो है यहाँ से इसका सेंटर तक कितना आना चाहिए, ठीक है। तो इस, इस तरह का मतलब अगर फिटिंग का काम मिलता है तो उसमें जो है हम लोग को क्या चाहिए होता है, elbow Center मालूम होना चाहिए कि कितने इंच का elbow है और उसमें जो है उसका elbow Center क्या होगा, तभी तो हम इसको मतलब कैलकुलेट कर सकते हैं इस साइज को। तो जैसे कि मान लीजिए कि ये आपको फ्लांच का साइज दिया रहता है, कुछ बहुत सारे चार्ट वगैरह दिए रहते हैं, ये आपको ड्राइंग में देख के इसका मालूम पड़ जाएगा। उसके बाद आपको मतलब जानकारी के लिए कि कितना इंच का elbow है, उसका elbow Center कितना होगा, उसके बाद उसमें ये पाइप का डिस्टेंस कितना आएगा, तब जाके ये मेजरमेंट बराबर मिलेगा। तो अगर आपको elbow Center निकालने नहीं आएगा या फिर नहीं मालूम है तो उसके लिए आपको दिक्कत हो सकता है। तो ये जो है निकालना बहुत ईजी ईजी मतलब है और आपको मालूम होना चाहिए कि elbow Center कैसे निकाला जाता है। तो अगर ये आपको मालूम है तो आप आसानी से जो है इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। तो चलिए आज की वीडियो में बताता हूँ मैं कैसे निकालते हैं इसका elbow Center. तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, मैंने नोट करके रखा हुआ है, जो कि ये चीज़ आपको मतलब याद करके रखना चाहिए। ये आप याद कर लेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, बहुत इजी स्टेप है। आपको जितने इंच का elbow Center है, जितने डिग्री का है, उसमें बस मल्टीप्लाई करते जाइए। एक तो ये तरीका है और एक फार्मूला भी बताने वाला हूँ आपको कौन सा फार्मूला है। तो यहाँ पे देखिए ये वन सारे जो है मैंने वन इंच के लिखे हुए हैं। यहाँ पे वन इंच अगर नाइन्टी डिग्री का elbow Center है तो उसका जो elbow Center होगा वो होगा thirty eight point one M M, ठीक है। और अगर वन इंच का सिक्सटी डिग्री का elbow है तो उनका उसका elbow Center होगा twenty one point nine M M, ठीक है। अगर वन इंच का फोर्टी फाइव डिग्री का elbow है तो उसका जो elbow Center होगा वो होगा fifteen point seven M M. अगर वहीं आप देखेंगे वन इंच का अगर तीस डिग्री का elbow है तो उसका जो elbow Center है वो होगा दस एम एम। और वन इंच का twenty two point five degree का elbow है अगर, ठीक है, तो उसका जो elbow Center होगा वो होगा सेवन पॉइंट फाइव एम एम। अभी अगर आपको बता दूं कि elbow Center क्या होता है तो अभी मैं आपको बताऊंगा उस ड्राइंग में कि elbow Center मतलब क्या होता है, कैसे उसको देखते हैं, कहाँ से कहाँ तक उसका सेंटर होगा। यानी एक इंच का अगर elbow है नाइन्टी डिग्री का तो ये जो थर्टी एट पॉइंट वन है मतलब ये कहाँ पे आएगा, कहाँ से कहाँ तक इसका 38.1 होगा। तो चलिए आपको दिखाता हूँ। तो देखिए यहाँ पे जो है elbow center मतलब ये आपका elbow आपने इस तरह से मतलब खड़ा कर दिया जैसे कि, और ये आपके यहाँ पे टच हो गया, ठीक है। ये फेस पे मतलब किसी फ्लैट फेस पे आपने रखा है और फिर ये आगे खींच दीजिए लाइन। फिर इसके सेंटर से आप चेक करेंगे, इसके सेंटर से यहाँ तक का डिस्टेंस, तो इसी को बोलते हैं elbow center, ठीक है। या फिर आप इस तरह से चेक कीजिए, यहाँ पे कोई स्केल या पट्टी रख लगाइए और यहाँ पे इसके सेंटर तक देखिए, तो यहाँ पे जो डिस्टेंस आएगा उसको ही elbow center बोलते हैं। तो जैसा कि मान लीजिए कि ये वन इंच का है, वन इंच का elbow है ये, ठीक है, और दो वन इंच का है और नाइन्टी डिग्री का है, तो इसका हो जाएगा थर्टी एट पॉइंट वन, जैसा कि मैंने आपको दिखाया था। चाहिए तो आप उसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं आपको जानकारी के लिए। तो वन इंच का नाइन्टी डिग्री का elbow center होता है थर्टी एट पॉइंट वन, ठीक है, यानी कि इसके सेंटर से यहाँ तक थर्टी एट पॉइंट वन होगा। अगर यही टू इंच का elbow रहेगा तो thirty eight point one into two करेंगे आप, तो ये आपका जो निकलेगा वो दो इंच का elbow center हो जाएगा। और यही अगर तीन इंच का elbow रहेगा नाइन्टी डिग्री का तो आप thirty eight point one into three करेंगे। तो इस तरह से जो है आप मल्टीप्लाई कर सकते हैं इसमें। और उसी के बाद आप अगर देखेंगे कि सिक्सटी डिग्री का elbow है और फोर्टी फाइव डिग्री का elbow है, तो जो मैंने उसमें दिखाया था सेम वही फार्मूला यूज होगा, ठीक है। तो इसके सेंटर से इसका ये जो डिस्टेंस होगा वो जो मैंने बताया था वो होगा। और इसमें आप देख सकते हैं ये जो सिक्सटी डिग्री का अगर है तो यहाँ से इस तरह से इसका जो डिस्टेंस होगा यहाँ तक ये सिक्सटी डिग्री का होगा। और इसको जो है आप जो मैंने वहाँ पे आपको दिखाया था उसको आप मल्टीप्लाई करते जाएंगे इंच के हिसाब से, तो वो आपका elbow center निकलेगा। और एक बात बता दूं दोस्तों, elbow center जो होता है, elbow जो होता है, एक होता है लॉन्ग रेडियस का, एक होता है शॉर्ट रेडियस का। तो ड्राइंग में हमेशा दिया रहता है कि लॉन्ग रेडियस का elbow है या शॉर्ट रेडियस का elbow है। तो 90 डिग्री का अगर लॉन्ग रेडियस का है तभी जो है 38.1 का यूज होगा। अगर शॉर्ट रेडियस का है तो उसमें जो है 25.4 का यूज होगा, यानी 25.4 का यूज होगा उसमें, ठीक है। अगर 90 डिग्री का elbow है और शॉर्ट रेडियस का है तो उसमें आपको elbow center उसका इतना आएगा वन इंच का। और वही अगर 45 डिग्री में शॉर्ट रेडियस है तो उसका हो जाएगा 10.52, 10.52, ठीक है। अभी इसके फार्मूला की तरफ चलते हैं हम लोग। यहाँ पे फार्मूला के बारे में बता रहा हूँ। तो जो elbow center निकालने का फार्मूला है वो है टेन ब्रैकेट में theta divide by two bracket close into thirty eight point one into elbow का साइज, ठीक है। अब यहाँ पे थीटा मतलब हो गया elbow का डिग्री, ठीक है, कितने डिग्री का elbow है। उसके बाद elbow size must be in in inch, तो elbow का जो आपने साइज डालना है वो इंच में होना चाहिए, ना कि एम एम में। तो जितने इंच का elbow है वो डालना है। प्लस यहाँ पे देखिए, जैसे कि एक एग्जांपल बता रहा हूँ, एग्जांपल मान लीजिए दो इंच का elbow है, दो इंच का elbow है और नाइन्टी डिग्री का, ठीक है। तो उसका elbow center कितना होगा, तो यहाँ पे tan theta divide by two into thirty eight point one into elbow size. तो यहाँ पे थीटा हो गया आपका नाइन्टी डिग्री, यानी नाइन्टी डिग्री का elbow निकालना है। elbow का साइज़ दो इंच का है तो आ जाएगा आपका tan ninety divide by two, यानी कि फोर्टी फाइव डिग्री हो गया यहाँ पे, और into thirty eight point one into two, ठीक है। अब ये हो गया आपका टेन फोर्टी फाइव का मान होता है एक, तो one into thirty eight point one into two तो आपका आ जाएगा seventy six point two elbow centre, ठीक है। यानी कि जो दो इंच का elbow center है वो आपका आ जाएगा सेवेंटी सिक्स पॉइंट टू। अभी हम लोग इसमें दूसरा साइज का कुछ डिग्री का डाल के देखते हैं। तो देखिए फार्मूला के हिसाब से, तो यहाँ पे डालते हैं पहले टेन, उसके बाद सिक्सटी डिग्री का मान लीजिए निकालते हैं और दो इंच का, तो sixty divide two, tan sixty divide two into करते हैं thirty eight point one into दो इंच का निकालना है हमको। ये आपका आ गया फोर्टी थ्री पॉइंट नाइन, ठीक है। ये आपका सिक्सटी डिग्री का elbow का दो इंच का आ गया elbow centre forty three point nine M M. अगर यही आप देखेंगे सिक्सटी डिग्री का वन इंच का कितना होता है, तो यहाँ पे देखिए वन इंच का सिक्सटी डिग्री का होता है ट्वेंटी वन पॉइंट नाइन। अभी आप इसको इंटू टू करेंगे तो उतना ही आंसर आएगा जो कि मैंने यहाँ पे आपको दिखा रखा है, ठीक है। तो ये फार्मूला से आप किसी भी डिग्री का elbow center निकाल सकते हैं। अभी दूसरा देख लेते हैं हम लोग। मान लीजिए कि टेन कितने डिग्री का निकालें, फोर्टी फाइव का मान लीजिए निकालते हैं, फोर्टी फाइव डिवाइड टू हो जाएगा, ब्रैकेट क्लोज हो जाएगा, into thirty eight point one into two करते हैं, ठीक है। अभी देखते हैं कितना आंसर आता है। तो यहाँ पे आया है थर्टी वन पॉइंट फाइव, तो थर्टी वन पॉइंट फाइव आया है दो इंच का फोर्टी फाइव डिग्री का। अभी इसको देखते हैं कि वन इंच का फोर्टी फाइव डिग्री का कितना होता है। तो यहाँ पे देखिए फिफ्टीन पॉइंट सेवन होता है वन इंच का फोर्टी फाइव डिग्री का। तो इसको अगर आप मल्टीप्लाई बाई टू करेंगे तो लगभग उतना ही आएगा जितना कि इसमें आया है थर्टी वन पॉइंट फाइव। तो ये एक तरीका है दोस्तों, ये एक फार्मूला है किसी भी डिग्री का elbow हो उसका elbow center निकालने का। तो आप चाहिए तो इसका आप स्क्रीन शॉट भी ले सकते हैं आपके मतलब ध्यान के लिए, मतलब आपको याद रहे। तो टेन ब्रैकेट में theta divide by two bracket close into thirty eight point one into elbow size, ये आप फार्मूला से किसी भी डिग्री का elbow साइज निकाल सकते हैं, elbow center का साइज, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस यही बताने वाला था और आज का वीडियो यहीं ख़त्म करूंगा। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और मिलता हूं मैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार, बाय बाय।